Hello everyone, Rathod IAS Academy में आपका स्वागत है। डियर फ्रेंड्स, आज हम आर्ट एंड कल्चर के बारे में एक नए त्यौहार के बारे में देखने जा रहे हैं, जिसे हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने किसानों को बधाई दी है। तो आइए हम जानते हैं कि नुआखाई जोहार ये क्या त्यौहार है और ये इसको कहाँ कहाँ मनाया जाता है हमारे देश में। तो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है यह। UPSC में आर्ट एंड कल्चर से हर साल पाँच छः क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं, तो यह टॉपिक काफ़ी महान यह हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आइए हम देखते हैं कि ये नुआखाई जुहार क्या है। तो नुआखाई जुहार यह एक कृषि उत्सव है जो कि यह तीन राज्यों में मनाया जाता है। यह कौन सा उत्सव? जो कृषि उत्सव है जो कि तीन राज्यों में मनाया जाता है। एक मुख्य राज्य है इसका ओडिशा। ओडिशा में बहुत ज़्यादा पैमाने पे इसको मनाया जाता है। ओडिशा के बाद जो आता है दक्षिण छत्तीसगढ़ और झारखंड, ये प्रमुखता से तीन राज्यों में इस त्यौहार को मनाया जाता है और यह त्यौहार किसानों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। यह शब्द दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, नुआ और खाई। इसका मतलब दोस्तों यह होता है नुआ यानी इसके नाम से ही हमें पता चल जाता है कि नुआ यानी नया और खाई, खाई यानी अनाज यानी नया खाना। इसका मतलब यह होता है कि नया खाना। तो अब यह त्यौहार किसान क्यों मनाते हैं? तो इसका मनाने के पीछे कारण है जैसे कि मौसम में बदलाव होता है और किसान एक नई फसल के स्वागत के लिए यह त्यौहार मनाया जाता है। किसानों को जो नई फसलों की स्वागत के लिए यह त्यौहार मनाया जाता है, ध्यान रखना है। और यह कब मनाया जाता है? तो यह गणेश चतुर्थी जो होती है, गणेश चतुर्थी के एक दिन बाद मनाया जाता है। इस त्यौहार को गणेश चतुर्थी के एक दिन बाद मनाया जाता है। और इस त्यौहार में किसान काफ़ी महत्वपूर्ण अपने उनकी लोक परंपराएं देखने को मिलती है। तो इस समय किसान क्या-क्या करते हैं? तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह होती है कि अन्न की पूजा इस त्यौहार में की जाती है। जब किसानों के जो फसल के बारे में होता है। तो जो नई फसल होती है तो उसके बारे में यानी किसान उसकी पूजा करते हैं और इस विशेष दिन में वो अपने यहाँ अलग अलग भोज की व्यवस्था करते हैं, विशेष प्रकार के भोजन तैयार करते हैं और लोगों को बुलाते हैं। जैसे कि हमारे आ, बाकी राज्यों में जैसे हम देखते हैं कि दीपावली में या होली के समय जैसे हम लोग एक दूसरे को इनवाइट करते हैं, इसी तरह इन लोग किसान लोग यहाँ पे एक दूसरे को इनवाइट करते हैं भोजन के लिए। अब सबसे महत्वपूर्ण बात होती है कि जो ये नया जो अनाज होता है तो इसके जो वहाँ की जो मातृदेवी इनकी जो है तो उनको पहले इसका भोग लगाया जाता है। मीन्स उनको कुछ अन्न, किसानों अपना अन्न अर्पण करते हैं, अपने खेत का जो पहला अन्न होता है उसको वहाँ की मातृदेवी है समलेश्वरी देवी, समलेश्वरी देवी को जाके ये अपना पहला अन्न अर्पण करते हैं। और उसके बाद तरह तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, नृत्य होते हैं, लोकगीत का आयोजन किया जाता है। ये तमाम तरह की चीज़ें ये किसान लोग करते हैं। तो यह काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो इसमें क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि यह त्यौहार कहाँ मनाया जाता है और इसका पर्पज क्या है, मनाने के पीछे ये क्यों मनाया जाता है। और इसमें विशेष रूप से यह ध्यान रखने वाली बात है कि यह त्यौहार बेसिकली इसके नाम के लेके जैसे इसमें पूछा गया है कि नुआखाई जुहार, और इसको एक और नाम से जाना जाता है, यह नाम है भेंट घाट। इसको ध्यान रखना है कि पूछ सकता है कि भेंट घाट यह त्यौहार कहाँ मनाया जाता है। तो UPSC या PCS में यानी घुमा के क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नुआखाई हमें पता है कि नुआखाई हमने तो पढ़ा है, लेकिन एक भेंट घाट भी इसका अलग नाम है, तो इसे ध्यान रखना जरूरी है, हमारे लिए ये काफ़ी अहम हो जाता है। तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद।